नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। 17 जुलाई को संयुक्त राष्ट्र को संबोधित करेंगे पीएम मोदी। दुनिया भर में वायरस के खिलाफ जारी जंग के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 जुलाई को संयुक्त राष्ट्र को संबोधित करेंगे। पीएम मोदी संयुक्त राष्ट्र की पचहत्तरवीं वर्षगांठ की पूर्व संध्या पर मौजूद दुनिया भर के प्रतिनिधियों को संबोधित करेंगे। बता दें कि सुरक्षा परिषद में भारत की हालिया जीत के बाद संयुक्त राष्ट्र में यह पीएम मोदी का पहला भाषण होगा। मालूम हो कि पीएम मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा को पिछले साल सितंबर में संबोधित किया था। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटा के दौरान मानसून कमजोर रहा है। 15 जुलाई को राज्य में कई हिस्सों में छिटपुट बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार 16 जुलाई के बाद मानसून की सक्रियता घटने से बारिश में कमी आ सकती है। बता दें कि पिछले 24 घंटा में palamu में अच्छी बारिश हुई है। सीबीएसई टेंथ रिजल्ट के इक्यानवे प्रतिशत छात्र पास। सीबीएसई ने लंबे इंतजार के बाद 15 जुलाई को दसवीं बोर्ड का रिजल्ट जारी कर दिया है। स्टूडेंट अपना result C B S E result dot N I C dot in पर या उमंग ऐप से देख सकते हैं। बता दें कि त्रिवेंद्रम रीजन का रिजल्ट सबसे अच्छा रहा है और त्रिवेंद्रम में निन्यानवे दशमलव दो आठ फीसदी स्टूडेंट पास हुए हैं। वहीं दूसरा स्थान पर चेन्नई अंठानवे दशमलव आठ पाँच फीसदी पास हुए हैं। बता दें कि सीबीएसई टेंथ की परीक्षा में इस वर्ष कुल इक्यानवे दशमलव चार छः फीसदी छात्र सफल हुए, जो पिछले साल के मुकाबले जीरो दशमलव तीन छः प्रतिशत इजाफा हुआ है। झारखंड में आज 316 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो चतरा से पाँच, देवघर एक, धनबाद चौदह, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम बारह, गढ़वा सत्ताईस, गिरिडीह उन्नीस, गोड्डा दो, गुमला दो, हजारीबाग इकसठ, जामताड़ा एक, खूंटी एक, लातेहार तेईस, लोहरदगा पंद्रह, palamu सात, रामगढ़ तीस, रांची इकहत्तर, साहिबगंज ग्यारह, सरायकेला दो, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से दस हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पैंतालीस सौ बासठ है, जबकि चौबीस सौ पचासी लोग स्वस्थ हुए और अड़तीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या नौ लाख सत्तर हज़ार एक सौ उनहत्तर है, जबकि छः लाख तेरह हज़ार सात सौ पैंतीस लोग स्वस्थ हुए और चौबीस हज़ार नौ सौ उनतीस की मृत्यु हो गई। पूर्वी सिंहभूम तीन सौ बानवे, रांची तीन सौ चौवालीस, हजारीबाग एक सौ इकसठ, धनबाद एक सौ पैंतीस, कोडरमा एक सौ आठ, रामगढ़ अंठानवे, लातेहार छियासी, गढ़वा पचासी, चतरा उनासी, पाकुड़ तिहत्तर, गिरिडीह बहत्तर, लोहरदगा छियासठ, सरायकेला तिरपन, पश्चिमी सिंहभूम पचास, बोकारो छियालीस, देवघर इकतालीस, साहिबगंज उनचालीस, गुमला तैंतीस, गोड्डा बाईस, दुमका सोलह, palamu पंद्रह, सिमडेगा बारह, जामताड़ा आठ, खूंटी से पाँच हैं। दो की मृत्यु हो गई, जो एक जमशेदपुर और एक हजारीबाग से हैं। जामताड़ा नाई समाज के जिला अध्यक्ष ने सरकार से की मांग। राज्य में लॉकडाउन होने के कारण सैलून में काम कर रहे कारीगरों की दुकान बंद है। ऐसे में नाई समाज की स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई है। इस पर राज्य सरकार चुप्पी साधे बैठी है। जामताड़ा के नाई समाज के जिला अध्यक्ष अभिजीत भंडारी ने काफ़ी निंदनीय बताते हुए सरकार को जल्द से जल्द इस पर विचार करने को ध्यान आकृष्ट कराया है।
स्कूलों की ऑनलाइन कक्षाओं का समय तय। मानव संसाधन विकास मंत्री ने कक्षा एक से बारहवीं के छात्रों के लिए प्रतिदिन के हिसाब से ऑनलाइन कक्षा की अवधि और संख्या निर्धारित कर दी है। बता दें कि मंत्री ने कहा है कि इसमें डिजिटल शिक्षा के दौरान मानसिक एवं शारीरिक तनाव से निपटने सहित छात्रों के लिए अन्य मुद्दे पर अनुशंसाएँ की गई है। बता दें कि प्री प्राइमरी के लिए ऑनलाइन कक्षा 30 मिनट से अधिक नहीं होनी चाहिए। वहीं कक्षा एक से आठ के लिए प्रतिदिन दो से अधिक ऑनलाइन पर नहीं होने के साथ 45 मिनट तक रखने को कहा है, जबकि कक्षा नौ से बारह तक के एक दिन में चार कक्षा से ज़्यादा नहीं और प्रत्येक सत्र 30 से 45 मिनट तक होनी चाहिए। प्रवासी मजदूरों को बीमा और पेंशन सुविधा। प्रवासी मजदूरों को सरकार की ओर से एक और बड़ी राहत की ओर कदम बढ़ाई गई है। संसद की श्रम मामलों पर बनी अस्थायी समिति ने इस मामले पर ड्राफ्ट गाइडलाइन तैयार कर ली है। बता दें कि सूत्रों के मुताबिक नई गाइडलाइन के मुताबिक प्रवासी मजदूरों को बीमा व न्यूनतम पेंशन सुविधा देने पर आम सहमति बन गई है। साथ ही साथ मजदूरों की सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा के लिए खास फंड बनाने का भी प्रस्ताव दिया गया है। अट्ठाईस हज़ार पारा शिक्षकों का सत्यापन नहीं हो सका। राज्य के अट्ठाईस हज़ार पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट का सत्यापन अब तक नहीं हो सका है। मालूम हो कि 20 जून तक ही सभी पारा शिक्षकों और प्रशैक्षणिक योग्यता के सर्टिफिकेट को पोर्टल पर अपलोड करना था और इसे वेरिफिकेशन किया जाना था। इसमें बावजूद भी पैंसठ हज़ार पारा शिक्षकों में से सैंतीस हज़ार आठ सौ बयालीस पारा शिक्षक का ही वेरिफिकेशन हो सका है, जिस पर झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने जिला शिक्षा और प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी पर कार्रवाई का कदम उठाया है। सिमडेगा में कार्यपालक अभियंता को एसीबी ने एक लाख रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया। झारखंड में एंटी करप्ट ब्यूरो ने एक कार्यपालक अभियंता को एक लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। यह इंजीनियर सिमडेगा आरईओ विभाग में तैनात है। इसे बुधवार को रांची एंटी करप्ट ब्यूरो की टीम ने रिश्वत लेते धर दबोचा है। बता दें कि रांची के एक संवेदक ने आरईओ विभाग से संचालित प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का निर्माण किया था। निर्माण कार्य पूरा हो जाने के बावजूद भी बकाया राशि का भुगतान नहीं किया जा रहा था। इस राशि के भुगतान के एवज में आरईओ विभाग के कार्यपालक अभियंता से एक लाख रुपए रिश्वत की मांग की गई थी। किसानों के कर्ज अगले माह तक माफ करेगी सरकार। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बुधवार को एक बड़ी घोषणा की है। कृषि मंत्री ने कहा है कि राज्य के करीब उनासी हजार चार किसान जल्द ही कर्ज मुक्त हो जाएँगे। उनके करीब दो हजार करोड़ रुपए का कर्ज माफ कर दिया जाएगा। सरकार ने इसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। इस माह के अंत तक अनुमोदित कर अगले माह सभी किसानों के कर्ज माफ कर दिए जाएँगे।
रांची में संक्रमण की रोकथाम मेरी प्राथमिकता, नए उपायुक्त। झारखंड की राजधानी रांची के नए उपायुक्त छवि रंजन ने पदभार संभालते ही कहा कि ज़िले में संक्रमण को रोकना उनकी प्राथमिकता होगी। छवि रंजन ने बुधवार 15 जुलाई को अपना पदभार ग्रहण किया। उपायुक्त राय महिमापत रे ने इन नए उपायुक्त को पदभार सौंपा। रांची समाहरणालय के ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त सभागार में नए डीसी को पदभार ग्रहण करने के दौरान जिला के सभी पदाधिकारी भी उपस्थित थे। रांची में लॉकडाउन करे सरकार, मेयर। संक्रमण को देखते हुए मेयर आशा लाकड़ा ने रांची नगर निगम क्षेत्र को पूरी तरह से लॉकडाउन करने की मांग की है। मेयर ने कहा है कि मंगलवार को शहर में 40 संक्रमित पॉजिटिव पाए गए हैं। इसमें चिकित्सक, पुलिसकर्मी से लेकर स्वास्थ्यकर्मी तक हैं। वर्तमान में शहर की सभी दुकानें खोल दी गई है। इसी कारण रांची में संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है, लेकिन प्रशासन सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो नहीं करवा पा रही। ऐसे में अब एक ही उपाय बचा है कि जल्द से जल्द शहर को पूरी तरह से लॉकडाउन किया जाए ताकि शहरवासी इस संक्रमण से बच सके। palamu न्यूज़, मेदिनीनगर समाहरणालय परिसर के सदर अनुमंडल कार्यालय में बुधवार को ऑटोमेटिक हैंड सैनिटाइजर मशीन का अनुमंडल पदाधिकारी सुजीत कुमार ने उद्घाटन किया। palamu एसीबी की टीम ने palamu जिला के पांकी प्रखंड अंतर्गत पंचायत सेवक विरोध सिंह को चार हज़ार रुपये घूस लेते हुए गिरफ़्तार किया। palamu में हरिहरगंज व सुदना में बने कंटेनमेंट जोन को सील मुक्त करने का निर्णय लिया गया। इसकी अध्यक्षता palamu उपायुक्त डॉक्टर संतनु कुमार अग्रहरी ने की। झारखंड में तिलका मांझी पर होगी फ़िल्म शूटिंग। झारखंड में अंग्रेज़ों के खिलाफ बिगुल फूकने वाले क्रांतिकारी तिलका मांझी पर झरिया के रहने वाले फिल्मकार धीरज मिश्रा फ़िल्म बना रहे हैं। फ़िल्म की शूटिंग धनबाद के टुंडी यूपी के मिर्जापुर में होगी। तिलका मांझी का नाम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में बड़े आदर से लिया जाता है। झारखंड के इस पहले क्रांतिकारी पर फ़िल्म बनाने का काम कर रहे धीरज मिश्रा पहले भी कई क्रांतिकारियों पर फ़िल्म बना चुके हैं। झारखंड में पहले दृष्टिबाधित डीसी बने राजेश सिंह। राज्य में मंगलवार को 18 आईएएस अफसरों की तबादला सूची जारी कर दी गई है। इसमें वर्ष 2007 बैच के आईएएस अधिकारी राजेश सिंह का भी नाम है। उन्हें बोकारो उपायुक्त की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। आपको बता दें कि वे राज्य में उपायुक्त की कुर्सी पर पहुँचने वाले पहले दृष्टिबाधित अफसर हैं। इससे पहले वे उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग में विशेष सचिव के पद पर कार्यरत थे। शिक्षक से कराया जा रहा वाहन चेकिंग। बालू का अवैध खनन रोकने की ज़िम्मेदारी पुलिस प्रशासन की है, लेकिन इसमें शिक्षकों को लगाया जा रहा है। संक्रमण को लेकर दूसरे जिलों से आने वाले वाहनों की जाँच के लिए भी चेकपोस्ट पर शिक्षक तैनात किए जा रहे हैं। इसे लेकर राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों में आक्रोश और निराशा है। शिक्षकों ने इसका विरोध भी किया है। बता दें कि खूंटी में अनुमंडल पदाधिकारी ने लगभग एक दर्जन शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति अंतर जिला आवागमन पर प्रतिबंध लगाने तथा बालू का अवैध परिवहन रोकने के लिए की गई है।
हॉस्टल और लॉज फीस चार माह का माफ करने की मांग। निजी हॉस्टल और लॉज वाले चार महीना का किराया मांग रहे हैं। छात्रों के लिए इतना किराया देना संभव नहीं है। प्रशासनिक स्तर पर शुल्क माफी की व्यवस्था की जाए, यह कहना झारखंड छात्र मोर्चा के प्रतिनिधियों का था। बुधवार को मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल केंद्रीय सचिव मनोज रवानी के नेतृत्व में धनबाद उपायुक्त से मिला। बताया कि देशव्यापी लॉकडाउन की अवधि में निजी लॉज व छात्रावास प्रबंधन मासिक शुल्क को लेकर छात्रों पर अनुचित दबाव बना रहे हैं। इस संबंध में जिला प्रशासन ने गंभीरतापूर्वक विचार कर आवश्यक दिशा निर्देश देने का आग्रह किया। मोर्चा प्रतिनिधियों ने बताया कि राज्य के सभी जिला के जिला प्रशासन को मांग पत्र सौंप कर शुल्क माफी का आग्रह किया जा रहा है, ताकि छात्रों और उनके अभिभावकों पर अतिरिक्त आर्थिक बोझ न पड़े। लंबे समय तक बने रहेगी झारखंड की जवानी। झारखंड में वर्षों तक सदाबहार जवानी छाए रहने की उम्मीद है। प्रदेश में पाँच साल से कम उम्र के बच्चों की तादाद पैंसठ साल से अधिक के बुजुर्गों की लगभग ढाई गुनी है। पाँच साल से कम के बच्चों की कुल आबादी नौ दशमलव एक फीसदी है, वहीं पैंसठ पार के बुजुर्गों की आबादी तीन दशमलव नौ फीसदी है। भारत के रजिस्ट्रार जनरल की ताज़ा रिपोर्ट से इसका खुलासा हुआ है। रिपोर्ट बताती है कि झारखंड में 15 से 35 साल आयु वर्ग की हिस्सेदारी भी कुल आबादी की चालीस दशमलव दो फीसदी है, यानी अगले कुछ दशकों तक झारखंड जवानों का प्रदेश बना रहेगा। देवघर मछली व्यवसायी से लूट मामले में एक और गिरफ्तार। देवघर मुफस्सिल थाना क्षेत्र में आंध्र प्रदेश के मछली व्यवसायी से 20 लाख रुपए मामले में पुलिस ने एक और अपराधी को गिरफ्तार किया है। साथ ही इसके पास से दो लाख छब्बीस हजार रुपये बरामद किया है। रांची में एक दिन में इकहत्तर मामले। अब रांची में संक्रमण बेलगाम हो जा रहा है। रोजाना काफ़ी संख्या में संक्रमित मिल रहे हैं। जिला प्रशासन ने बुधवार को अब तक सबसे ज़्यादा इकहत्तर संक्रमित की रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट में कोकर से चार, रिम्स से चार सहित राजधानी के विभिन्न इलाकों से संक्रमितों के मिलने की पुष्टि हुई है। आपको बता दें कि चुटिया, पथल, कुदवा, धुरवा, रातू रोड, अरगोड़ा, हटिया, धुरवा, बरियातू, दीपाटोली आदि क्षेत्र से भी संक्रमित मिले हैं। झारखंड में ठेका जाति के आधार पर वरीयता। भवन निर्माण विभाग में 25 करोड़ रुपए तक के काम की निविदा स्थानीय ठेकेदारों के लिए आरक्षित होगी। वहीं नए नियम के तहत टेंडर देने में जाति के आधार पर भी वरीयता देने की शर्त रखी गई है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने झारखंड लोक निर्माण विभाग संहिता एवं बिहार वित्त नियमावली के कुछ नियमों में बदलाव करते हुए भवन निर्माण विभाग के प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है। अब कैबिनेट से इस पर सहमति ली जाएगी। गोड्डा के नए उपायुक्त भोर सिंह यादव बने। गोड्डा के नए उपायुक्त भोर सिंह यादव ने बुधवार को पचासवें उपायुक्त के रूप में अपना पद ग्रहण लिया। उन्होंने अपने कार्यालय में उपायुक्त किरण पासी से विधिवत पदभार ग्रहण किया। साथ ही मौके पर उपायुक्त किरण पासी को विदाई भी दी।
सत्रह तबलीगी जमात विदेशियों को हाई कोर्ट से जमानत। तबलीगी जमात से जुड़े सत्रह विदेशियों को झारखंड हाई कोर्ट से राहत मिल गई है। जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अदालत ने बुधवार को सुनवाई के बाद सभी को जमानत प्रदान करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि रांची पुलिस ने हिंद पीढ़ी के एक मस्जिद से गिरफ्तार किया था। इसमें मलेशिया, इंग्लैंड, जाबिया की चार महिलाएं और तेरह पुलिस भी सम्मिलित हैं। झारखंड में सरकार गिराने की ताक में बीजेपी। झारखंड की hemant Soren सरकार के वित्त मंत्री और कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर उरांव ने बुधवार को एक दिन पहले भाजपा पर सरकार को अस्थिर करने के लिए कांग्रेस विधायकों को प्रलोभन देने के आरोप को आगे बढ़ाते हुए कहा है कि सरकार गिराने के लिए भाजपा कुछ भी कर सकती है। अपने आवास पर पत्रकारों से बात करते हुए उरांव ने कहा कि देश भर में भाजपा द्वारा किए जा रहे लोकतांत्रिक मूल्यों के हनन और जनादेश के अपमान की साजिश बेनकाब हो चुकी है। जनता द्वारा खारिज कर दिए जाने के बाद चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश भाजपा की ओर से लगातार की जा रही है। धन्यवाद।